भगवान रामलला के प्राण प्रतिष्ठा को लेकर सभी तैयारी पूरी कर ली गई है। पूरी नगरी को त्रेता की तरह सजा दिया गया है तो प्रभु राम का भव्य मंदिर बनकर तैयार हो गया है। 22 जनवरी को प्रभु राम अपने भव्य महल में विराजमान होकर 23 जनवरी से दिव्य दर्शन देंगे। प्रभु राम का जो 500 वर्ष का लंबा संघर्ष रहा, वह संघर्ष मात्र चौरासी सेकंड में ही समाप्त होगा। तो चलिए आज हम आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं कि कैसे 32 सेकंड में रामलला का भूमि पूजन हुआ और चौरासी सेकंड में रामलला 500 वर्ष का लंबा संघर्ष समाप्त होगा। आपको बताते चले, मात्र चौरासी सेकंड का एक ऐसा मंत्र जो भगवान रामलला के 500 वर्षों के इंतजार को खत्म कर देगा। यह कोई मामूली मंत्र नहीं है, यह भगवान के भव्य मंदिर में विराजमान होने वाला मंत्र है, जिसका संयोग 500 वर्षों बाद मिला है। खुद भगवान का वनवास 500 वर्षों तक चला। हालांकि संघर्ष की यह कहानी बड़ी लंबी है, लेकिन काशी के विद्वानों द्वारा पढ़ा जाने वाला यह मंत्र मात्र चौरासी सेकंड का होगा और इसी मंत्र के बाद भगवान रामलला अपने भव्य मंदिर में स्थापित होंगे। भगवान के प्राण प्रतिष्ठा को लेकर दिव्यता और भव्यता नजर आने लगी है। 500 वर्षों के संघर्ष को लेकर राम भक्त उत्साहित भी हैं।
22 जनवरी 2024 को मेष लग्न में वृष नव वृश्चिक नवांश में भगवान रामचंद्र जी प्रतिष्ठित होंगे अयोध्या में। ये लगभग सवा बारह के कुछ समय के बाद आएगा, साढ़े बारह के आसपास रहेगा।
जब रामलला
वो उसका उसका सूक्ष्म है, उस समय अक्षता डालते हैं। प्रतिष्ठा परमेश्वर इतना ही कहा जाता है, उसका वो मुहूर्त वो तो हो ही जाता है एक मिनट।
तो सिर्फ वो चौरासी सेकंड में ही वो चीज़ कहनी जरूरी होगी फिर?
हाँ, तब समय का महत्व होता है ना। पीछे भी पीछे भी बत्तीस सेकंड का मुहूर्त दिया था शिलान्यास के, उसमें भी प्रतिष्ठिता सुप्रतिष्ठितम अस्तु या अक्षता छोड़ी गई थी।
अभी कितने सेकंड का रहेगा वो?
अभी लगभग डेढ़ मिनट का है,
वो समय कौन सा होगा गुरु जी की जिस समय ये बात बोल दी जाए और प्रतिष्ठा हो जाए?
साढ़े बारह के आसपास है। सब नहीं बताया जाता, ज्योतिष के भी कुछ हिसाब है, समय पर ही व्यक्त होता है, नहीं तो उसमें विघ्न कोई कर दे। वहाँ कार्य होना मुख्य है कि फोटो छपवाना और प्रचार प्रसार ये मुख्य है, ये नहीं है।
कार्य होना
तस्य सेवां प्रकुर्वीत यावज्जीवं स्वधर्मतः न फलार्थं न भोगार्थं न प्रतिष्ठा प्रसिद्ध है। ये हमारे भक्ति ग्रंथों में बताया है कि भगवान की सेवा आजीवन करना अपना कर्तव्य है कि धर्म के रूप में। वो सेवा भगवान की सेवा किसी फल की आकांक्षा से नहीं करना, सुख भोग की अपेक्षा से नहीं करना, अपनी प्रतिष्ठा के लिए नहीं करना, अपनी प्रसिद्धि के लिए नहीं करना। वहाँ मुख्य है भगवान का विराजमान होना, वो समय पर हो जाता है तो हो गया, सबका जगन मंगल है।
क्या?